नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट इन्वेस्टमेंट में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ज़बरदस्त न्यूज़ बताने वाला हूं, साथ ही साथ ज़बरदस्त स्टॉक भी बताने वाला हूं। देख लीजिए, करोड़ों के मालिक ने जो है सत्तावन रुपए के शेयर में, मात्र सत्तावन रुपए के शेयर में लगभग 29 करोड़ रुपए का माल उठाया। अभी भी मौका है आप लोगों के पास, पैसों की बारिश यहाँ पे होगी, झमाझम पैसे निकलेंगे, बनेंगे यहाँ पे। लेकिन तरीका क्या होगा, स्टॉक कौन सा है, किस तरह से इन्वेस्टमेंट करना है, वो मैं आगे आने वाले सब्सिक्वेंटली वीडियो में बता रहा हूँ आप लोगों को। तो कंप्लीटली वीडियो को देखना है, दौड़ा दौड़ा के देखते हैं, कई लोग स्किप कर करके देखते हैं, तो स्किप करके जो लोग वीडियो देखते हैं उनको काफ़ी इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ होती है और इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन होती है वो स्किप हो जाती है और उन लोगों को नुकसान होने के चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं। तो ऐसा करना नहीं है। चलिए आगे बढ़ेंगे और आप लोगों को ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूं। उससे पहले डिस्क्रिप्शन में जो है दो लिंक दिए गए हैं, एक Angel Broking का, एक Zerodha का। दोनों के दोनों लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें दोनों की सर्विसेज। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो ट्वेंटी रुपीज़ फ्लैट चार्ज किए जाते हैं आप लोगों से, चाहे Angel Broking हो चाहे Zerodha हो। और साथ ही साथ अगर आप लोग यहाँ पे डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन करते हैं तो आप लोगों से जीरो रुपीज़ brokerage लिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, जीरो रुपीज़ brokerage लिया जाता है। तो दोनों के दोनों यूज़र फ्रेंडली प्लेटफॉर्म है। लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें दोनों की सर्विसेज। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आप लोग कहेंगे कि भैया मिस्टर राकेश झुनझुनवाला जी की पिक्चर आपने यहाँ पे क्यों लगाई है, तो झुनझुनवाला जी के बारे में आप लोगों को पता होगा। झुनझुनवाला जी क्या हैं, इंडिया के इनको क्या कहा जाता है, वॉरेन बफे कहा जाता है। इन्होंने बहुत ज़्यादा वेल्थ क्रिएट करी है और इंडिया का बिग बुल भी इनको कहा जाता है। इनकी पिक्चर क्यों लगाई है, क्योंकि इन्हीं की कंपनी है, आप लोगों को पता है, रेयर इंटरप्राइजेस। जी हाँ दोस्तों, रेयर इंटरप्राइजेस। रेयर इंटरप्राइजेस के बारे में एक चीज़ कहना चाहूँगा, दो जो आर ए लिया गया है, ये फर्स्ट आर ए ये राकेश झुनझुनवाला जी के नाम से लिया गया है, राकेश से आर ए। और ये जो आर ई लिया गया है ये उनकी वाइफ हैं, जिन उनकी धर्मपत्नी है, मिस्टर क्या है उनका नाम, सॉरी मिस्टर नहीं, उनका नाम है रेखा झुनझुनवाला जी। तो रेखा झुनझुनवाला जी के नाम के जो दो लेटर हैं वो लिए गए हैं यहाँ पे, आर ई और आर ए मिस्टर राकेश झुनझुनवाला जी के नाम से लिया गया है। तो ज़बरदस्त इनका portfolio है, इन्होंने शेयर उठाया है। यहाँ पे शेयर का नाम बताऊंगा, कंप्लीटली एनालिसिस करके दिखाऊंगा। लेकिन शेयर मार्केट में अगर पैसा बनाना है तो इनसे सीखना चाहिए, मिस्टर राकेश झुनझुनवाला जी से सीखना चाहिए। लॉन्ग टर्म हमेशा इनका जो ध्यान रहा है लॉन्ग टर्म पे, और कहा जाता है कि मिडास टच, जिस शेयर को ये टच कर लेते हैं वो आसमान की बुलंदियों पर चला जाता है। टाइटन आप लोगों को पता है, टाइटन कहते हैं कि एक या दो रुपए के भाव पे इन्होंने लिया है और आज की डेट में करोड़ों की वेल्थ जो है जनरेट करके दी है टाइटन ने। और आज की डेट में 1100-1200 रुपए के आसपास टाइटन ट्रेड करता हुआ हम लोगों को दिखाई देता है। तो अगर इन्वेस्ट करना है शेयर मार्केट में तो तरीका यही है, लंबे समय के लिए सोचना होगा, कंपनी चूज़ करनी होगी। और एक चीज़ होती है इकोनॉमिक मोड कहा जाता है। इकोनॉमिक मोड की हमें ये देखना होता है कि इस कंपनी के पास सब लोगों से डिफरेंट क्या है, इसके जो असेट हैं, इसके जो ब्रांड्स हैं, इसके जो प्रोडक्ट हैं, इसकी जो सर्विसेज हैं, क्या ऐसा डिफरेंट है इस कंपनी में जिसमें हम इन्वेस्ट करने वाले हैं। यही चीज़ जो है मिस्टर राकेश झुनझुनवाला जी हमेशा सोचते हैं और हम लोगों को बताते हैं। तो झुनझुनवाला जी की स्टडी कीजिएगा, पढ़िएगा इनके बारे में, इनकी कंपनी के बारे में, ज़बरदस्त आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलेगी और फ्यूचर में हमेशा आपके काम आएगी। अब न्यूज़ देख लीजिए, Rakesh Jhunjhunwala's Rare Enterprises picks up one decimal one percent stake in Indiabulls Real Estate. तो कंपनी का नाम आप लोगों को क्लियर हो गया यहाँ पे, इंडिया बुल्स रियल एस्टेट। जी हाँ दोस्तों, इंडिया बुल्स रियल एस्टेट में इन्होंने लगभग 29 करोड़ रुपीस के जो हैं शेयर खरीदे हैं। 29 करोड़ रुपीस के, ये छोटी मोटी रकम नहीं होती दोस्तों, बहुत बड़ी रकम होती है। इनकी जो एक फर्म है जिसके थ्रू ये इन्वेस्टमेंट करते हैं रेयर एंटरप्राइजेस, उसने लगभग वन डेसिमल वन परसेंटेज की यहाँ पे शेयर होल्डिंग बाय की है। तो ये तो एक न्यूज़ रही। इसके साथ ही साथ एक चीज़ कहना चाहूँगा, मॉर्गन स्टेनले का नाम आप लोगों ने सुना होगा, एम एस मॉर्गन स्टेनले। कई बार ये टारगेट प्राइस देते रहते हैं कंपनियों को, निफ्टी का भी टारगेट देते हैं, ये इवन सेंसेक्स का इकोनॉमी के बारे में भी कमेंट्री करते हैं। इन्वेस्टमेंट बैंक है ये, साथ ही साथ brokerage है बहुत बड़ा। तो मॉर्गन स्टेनले क्या है भैया, इसने पहले ही इंडिया बुल हाउसिंग में जब सितंबर क्वार्टर का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग मॉर्गन स्टेनले, ये अंदर की न्यूज़ में आप लोगों को बता रहा हूँ, मॉर्गन स्टेनले ने जो है three decimal seven zero percentage की शेयर होल्डिंग पहले ही यहाँ पे बना रखी है। बहुत बड़ी खबर है ये, बहुत बड़ी खबर है किसी भी कंपनी के लिए कि उस कंपनी में मॉर्गन स्टेनले जैसा बड़ा इन्वेस्टमेंट हाउस जो है इन्वेस्टमेंट कर रहा है। ये हम लोगों को ध्यान में रखना चाहिए। और साथ ही साथ जो है झुनझुनवाला जी की फर्म ने भी यहाँ पे पिक किया है। तो हम अब क्या देखेंगे, अब इस देख लीजिए, India Bulls Real Estate Limited company का नाम है, आप लोगों को मैंने जैसे बताया ही था। और अभी क्या हुआ है, इसने ज़बरदस्त RETURN देना शुरू कर दिया है, उछाल इसमें ज़बरदस्त आने लग गया है, दौड़ने लग गया है ये शेयर। लेकिन अभी हमें क्या करना चाहिए कि तुरंत पिक करना चाहिए। ये देख लीजिए, आज की डेट में सिक्सटी वन रुपीज़ पे ये ट्रेड कर रहा है और झुनझुनवाला जी ने यस्टरडे इसको ख़रीदा था लगभग फिफ्टी सेवन रुपीज़ के आसपास। तो देख लीजिए बारह प्रतिशत का उछाल आज ही दिखाई देने मिल रहा है इसमें, और यस्टरडे भी इसमें अच्छा खासा उछाल देखने के लिए मिला था। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मात्र कितने के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे मिल रहा है हमें, 19 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे हम लोगों को ये दिखाई दे रहा है। ओपनिंग अगर देखें तो सत्तावन रुपये पे हुई थी और सिक्सटी वन रुपीज़ के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है और लगभग छप्पन रुपये का इसने लो बनाया था आज की डेट में, नीचे भी ये गया था। लेकिन ज़बरदस्त शेयर मैं कहूँगा इसको। और मिडास टच तो आप लोगों को पता ही है किसने यहाँ पे मिडास टच लगाया। मैंने थोड़ा सा लॉन्ग चार्ट आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे India Bulls real estate limited का। तो ये इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट है, तो लॉन्ग टर्म का चार्ट लगाया है मैंने। तो ये देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा डाउनफॉल देखने के लिए मिली है, काफ़ी ज़्यादा डाउनफॉल देखने के लिए मिली। ये देख लीजिए ये कहाँ ट्रेड करता था, लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास, दो सौ पचास रुपये के आसपास ट्रेड करने वाला शेयर पचास रुपये में मिल रहा है भैया, अभी तो इकसठ रुपये के आसपास है। और आप लोगों को पता है ऐसा जो मौका है झुनझुनवाला जी तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। उनको मौका मिला, उन्होंने पिक किया है यहाँ पे स्टेक। आप लोगों को मैंने स्टेक की पूरी इन्फॉर्मेशन दी है। तो एक चीज़ कहूँगा आप लोगों को, जब भी कोई शेयर सपोज यहाँ पे बाय किया गया किसी भी बड़े इन्वेस्टर के द्वारा, उछाल देखना यहाँ पे अपने आप उछाल आएगा। लेकिन क्या इसी उछाल के दौरान हमें खरीदना है? बिल्कुल भी नहीं। जब कोई भी इन्वेस्टर, बड़ा इन्वेस्टर या बड़ी न्यूज़ आती है, शेयर में उछाल आप लोगों को देखने के लिए मिले तो हाई पे नहीं लेना। जैसे 61 यहाँ हाई पे नहीं लेना है। करना क्या है, एक दो दिन वेट करना है, एक दो दिन वेट करना है। ट्रेडिंग डे में 100% करेक्शन होता है। अब देख लीजिए आज ही के दिन की मैं बात करता हूँ आप लोगों के साथ। ओपन कहाँ हुआ था, फिफ्टी सेवन रुपीज़ पे, हाई बनाया 63 का और फिफ्टी सिक्स रुपीज़ और 40 पैसे लो भी बनाया इसने। तो ये मौका दिया, मौका, यही मौके भुनाने हैं। ऐसा ही जब मौका मिलेगा तो वहाँ पे भुना लेना है भैया, क्योंकि जितने सस्ते प्राइस पे आप लोग इसे लेंगे उतना हाई प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी के आप लोगों के चांसेस हो जाएंगे, रिटर्न के चांसेस जो हैं यहाँ पे ज़्यादा हो जाएंगे। तो ज़बरदस्त ये शेयर है, मैंने बता दिया झुनझुनवाला जी ने यहाँ पे अच्छा खासा स्टेक उठाया है। अब कितना स्टेक उठाया है, कब उठाया, ये सारी इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहूँगा। तो ये देख लीजिए 12 नवंबर के दिन जो है इंडिया बुल्स हाउसिंग में स्टेक उठाया वन डेसिमल वन परसेंटेज का। इंडिया बुल्स हाउसिंग नहीं, सॉरी गलत कह रहा था मैं, इंडिया बुल्स रियल एस्टेट में, इंडिया बुल्स रियल एस्टेट में इन्होंने माल उठाया है यहाँ पे। और रेयर इंटरप्राइजेज ने कितने शेयर लिए हैं देख लीजिए, 50 लाख इक्विटी शेयर लिए हैं, जो कि लगभग कितने के बराबर है देख लीजिए, कितने के बराबर है, 28.86 करोड़ रुपीज़। इसीलिए मैंने कहा था कि लगभग 29 करोड़ रुपीज़ के आसपास शेयर खरीदे गए हैं। और कल ही के दिन 14% अपसाइड देखने के लिए मिला था, आज के दिन में लगभग 11% अपसाइड है, तो ऑलमोस्ट 25% का अपसाइड देखने के लिए मिल गया है मात्र दो ट्रेडिंग सेशन में ही। और कितने रुपए पे खरीदा है झुनझुनवाला जी ने, सत्तावन रुपये तिहत्तर पैसे के हिसाब से ये शेयर यहाँ पे खरीदा है। ओपन मार्केट ऑपरेशन में इन्होंने ये खरीदा है। यहाँ पे देख लीजिए क्लियरली मेंशन कर रखा है via open market transaction Jhunjhunwala ji ने यहाँ पे माल उठाया है। तो आप लोगों को सारी की सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई दी है। एक चीज़ कहना चाहूँगा यहाँ पे आप लोगों को प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ा दिखा देता हूँ, एफ I I और डी I I का डेटा दिखा देता हूँ। और ये चीज़ें बताने से पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए। इससे होगा क्या कि हमारे इस चैनल के सारे के सारे लेटेस्ट अपडेट जो हैं आप लोगों तक पहुँचते रहेंगे और इससे आप लोगों को एक एज मिलेगा शेयर मार्केट में हाई रिटर्न कमाने का। आप लाखों करोड़ों रुपए कमाएँ झुनझुनवाला जी ने, आप लोगों को पता ही है। तो प्रमोटर देख लीजिए, हम प्रमोटर के पास जो है सितंबर क्वार्टर, लेटेस्ट क्वार्टर की इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। सितंबर क्वार्टर में जो प्रमोटर है उनके पास 23% के करीब की शेयर होल्डिंग है।
सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी FII, बढ़िया, जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं मुझे जिनको कि रिटर्न कमाना ही कमाना। कितना इन्वेस्टमेंट है यहाँ पे, 14% के करीब की शेयर होल्डिंग बना रखी है। लेकिन एक चीज़ कहना चाहूँगा, FII ने डिक्रीज़ भी किया है अपना शेयर होल्डिंग यहाँ पे, थोड़ा ये भी ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ प्रमोटर ने भी डिक्रीज़ किया है, ये ध्यान देने लायक चीज़ें हैं। अगर आप लोग रिस्क नहीं ले सकते हैं तो इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि ये चीज़ें थोड़ा रिस्क वाली होती हैं जो कि हमें आप लोगों को बताना बहुत ज़रूरी रहता है। पब्लिक के पास देख लीजिए, पब्लिक के पास शेयर होल्डिंग इसकी बढ़ती चली जा रही है और 61% के करीब की जो शेयर होल्डिंग है वो पब्लिक के पास है। तो ज़बरदस्त share India Bulls real estate company का नाम है। यही इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचानी थी। बताइएगा ज़रूर कैसा लगा आज का ये वीडियो, और आज के इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।